हेलो एवरीवन, पिछले वीडियो में हमने देखा है कि Rational Number क्या होते हैं, Rational Number की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमने देखी, और होल नंबर और नेचुरल नंबर के बारे में भी थोड़ी-थोड़ी जानकारी हमने वहाँ से लेने की कोशिश की थी। आज के वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे किन्हीं दो रैशनल नंबर्स के बीच में हम और भी कई सारे Rational Number इंसर्ट कर सकते हैं। तो पिछले वीडियोस में जैसा कि हम देख चुके हैं कि Rational Number क्या होते हैं, जो p बाई q के फॉर्म में लिखे जा सकें। पहली बात हमने ये सीखी, और एक और बात हमने सीखी थी कि सारे ही इंटीजर्स जो होते हैं वो रैशनल नंबर्स होते हैं। एक बहुत इजी सा एग्जांपल लेके हम जानने की कोशिश करते हैं कि आज के lecture में हम सीखने क्या वाले हैं। मान लीजिए कोई क्वेश्चन है एग्जाम्पल के लिए कि आपको कहा जाए 1 एंड 5 के बीच में 3 Rational Number फाइंड कीजिए। तो जैसा कि हम जानते हैं कि सारे इंटीजर Rational Number होते हैं, तो हम जानते हैं 1 एंड 5 के बीच में कितने 3, 1 2 3 Rational Number हमें इंसर्ट करने हैं 1 एंड 5 के बीच में। तो ये बिल्कुल बेसिक सी बात है, हम जानते हैं कि इनके बीच में हम 2 3 एंड 4 इंसर्ट कर सकते हैं, जो कि एक Rational Number है। ये एक एग्जाम्पल था ताकि आप समझ सके कि हम आज सीखेंगे क्या। लेकिन आपके बुक्स में इतने इजी क्वेश्चन नहीं आएँगे, ना ही आपके एग्जाम्स में। आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आएँगे कि एग्जाम्पल के लिए आपसे पूछा जा सकता है कि 1 एंड 3 के बीच में 5 Rational Number फाइंड करके आप हमें बताइए। एक तो ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, और क्वेश्चंस आ सकते हैं जो प्रॉपर Rational Number की फॉर्म में क्वेश्चंस होंगे और आपसे कहा जाएगा कि 1/8 एंड 3/8 के बीच में 6 Rational Number फाइंड करके आप हमें बताइए। तो ऐसे सारे कुछ क्वेश्चंस हैं जिन्हें आज हम सॉल्व करेंगे, जिन्हें हम आज जानने की कोशिश करेंगे कि इन्हें सॉल्व करने के क्या-क्या मेथड हम यूज़ कर सकते हैं। तो इन्हें सॉल्व करने के कई सारे मेथड्स हैं, दो बेसिक मेथड्स हैं जो हम आज सीखने की कोशिश करेंगे। उनमें से पहला मेथड है मेथड 1। मेथड 1 में क्या करते हैं हम, मेथड 1 में हम कोशिश करते हैं जिन नंबर्स के बीच में हमें Rational Number फाइंड करने हैं उनका एवरेज निकालने की। एग्जाम्पल के लिए हम पहले एग्जाम, ये जो पहला क्वेश्चन है जो एग्जाम्पल के लिए हमने लिया हुआ है, इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं किससे, average of two Rational Number method से।
Average of two rational number पहला मेथड, इस मेथड का नाम हमने दिया है average of two rational number. मान के चलते हैं हमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वन एंड थ्री के बीच फाइव Rational Number फाइंड करिए, ठीक है। तो जैसा कि मेथड का नाम ही इंडिकेट कर रहा है कि हमें इनका एवरेज निकालना होगा। हमने इसके पहले वाली क्लासेस में पढ़ा है कि हम रैशनल कैसे निकालते हैं, सॉरी एवरेज कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपन मान लेते हैं let N one, number one is one and number two is three, N indicate कर रहा है नंबर्स जो भी आपको दिए गए हैं, ठीक है। तो इसका अपन फॉर्मूला बना सकते हैं N one plus N two divide by two, ठीक है। अब अपन क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन में हमें क्या कहा जा रहा है, वन एंड थ्री के बीच फाइव Rational Number निकालिए। तो हम क्या करेंगे, एन वन की वैल्यू वन, एन टू की वैल्यू थ्री डिवाइड बाय टू, तो ये हमारा हो जाएगा three one four divide by two, two. एक Rational Number ये हो गया। तो हमें निकालना किन के किन के बीच है, वन के बीच में कितने, five, one two three four five और वन वन थ्री के बीच में। तो एक रैशनल हम नंबर हमने निकाला टू, यहाँ रख देते हैं हम, ठीक है। अब अगला Rational Number हम इन दोनों के बीच निकाल लेंगे। तो उसके लिए एन वन की वैल्यू वन प्लस एन टू की वैल्यू टू, जिन दोनों के बीच हम निकालेंगे उसमें सेकंड वैल्यू जो होगी उसे हम एन टू मानेंगे और जो फर्स्ट वैल्यू रहेगी उसे एन वन मानेंगे। जैसे फर्स्ट केस में हम वन एंड थ्री के बीच में निकाल रहे थे तो एन वन ये था, एन टू ये था। अब हम इसे कंसीडर नहीं कर रहे हैं, अब हम टू को कंसीडर कर रहे हैं एज ए एन टू। तो हमारे एन वन की वैल्यू तो वही सेम है, लेकिन एन टू की वैल्यू यहाँ पे टू हो जाएगी, इस वजह से यहाँ पे हमने टू लिखा हुआ है, ठीक है। इतनी बात अगर क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। तो हम इसका एवरेज निकालने वाले थे, तो one plus two divide by two ये आपका आ जाएगा थ्री बाई टू या वन पॉइंट फाइव या थ्री बाई टू, एक ही बात है। आप चाहे तो यहाँ पे इसे लिख सकते हैं थ्री बाई टू।
अभी हमने दो ही निकाले हैं। अब हम निकाल लेते हैं टू और थ्री के बीच। इसके लिए क्या होगा? अब चूँकि हम टू और थ्री के बीच निकाल रहे हैं तो अब यहाँ पे एन वन की वैल्यू टू हो जाएगी और एन टू की वैल्यू थ्री हो जाएगी। तो N one plus N two मतलब two plus three divide by two, five by two, ये आ जाएगी टू पॉइंट फाइव या फिर फाइव बाई टू। इसे अब चाहें तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं फाइव बाई टू। ठीक है, हमने तीन निकाल लिए हैं। अब हम चाहें तो इनके इनके बीच एक निकाल लें और इनके इनके बीच एक निकाल लें तो ये दो पोजीशन जो है ये भी फिल हो जाएगी। ये भी कोशिश कर लेते हैं। ठीक है तो यहाँ पे अब अब हम निकालने जा रहे हैं टू के बीच और फाइव पॉइंट फाइव बाई टू के बीच में। तो यहाँ पे एन वन की वैल्यू हो जाएगी टू प्लस एन टू की वैल्यू हो जाएगी फाइव बाई टू और इन दोनों का एवरेज के लिए डिवाइड बाई टू। इसे सॉल्व करेंगे हम तो टू टू ज़ा four, five, nine, nine by two by two, ये हो जाएगा हमारा नाइन बाई फोर। ये हमने निकाला टू और फाइव बाई टू के बीच, जो कि एक नंबर आया हमारे पास नाइन बाई फोर। तो इसे हम यहाँ पे पुट कर देते हैं। हमने कितने निकाल लिए? वन, टू, थ्री, फोर। एक और निकालना रह गया, उसे भी निकाल लेते हैं। अब हम किन के बीच निकालने की कोशिश कर रहे हैं? टू बाई थ्री और टू के बीच। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, शायद ये दिख नहीं रहा था, अब आपको क्लियर दिख रहा होगा। यहाँ पे एक बार फिर से हम देख लेते हैं हमने क्या किया है। हमने टू और फाइव बाई टू के बीच में एक Rational Number निकालने की कोशिश की है, टू और फाइव बाई टू के बीच में। तो हम एवरेज निकालने के लिए क्या कर रहे हैं, two plus five by two N one plus N two divide by two. इन्हें हमने ऐड किया, टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस फाइव नाइन, nine by two, nine by two और होल का डिवाइड बाई टू, ये टू नीचे आ जाएगा, नाइन बाई फोर। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें एक लास्ट Rational Number निकालना है थ्री बाई टू के बीच में और टू के बीच में। हम यहाँ करने की कोशिश करते हैं इसे। फॉर्मूला क्या है हमारे पास, N one plus N two divide by two. यहाँ एन वन क्या हम ले रहे हैं, three by two, three by two. N two क्या ले रहे हैं, two, two divide by two, ये टू ये टू सेम है। ठीक है, आगे टू टू ज़ा four, four plus three seven, seven by two whole का डिवाइड बाय टू, तो ये आ जाएगा आपका सेवन बाय फोर। तो इसे हम यहाँ पे पुट कर देंगे सेवन बाय फोर।
तो इस मेथड से हम ये तो जान पा रहे हैं कि Rational Number निकालने से काफ़ी इजी हो जा रहा है किन्हीं दो नंबर्स के बीच में, लेकिन साथ ही हम ये भी देख पा रहे हैं कि अगर हमें ज़्यादा Rational Numbers निकालने हों, टू थ्री ये तो चल जाएगा, लेकिन five six seven ten twenty अगर ऐसे नंबर्स हमें निकालने पड़े तो ये मेथड काफ़ी लेंदी हो जा रहा है। आप देख ही पा रहे हैं कि हमने यहाँ एवरेज निकाला, फिर यहाँ एवरेज निकाला, फिर यहाँ यहाँ फाइव नंबर्स फाइंड करने के लिए काफ़ी लेंदी प्रोसेस हमें फॉलो करना करना पड़ रहा है। तो हम देखने की कोशिश करते हैं क्या कि इसका कुछ अल्टरनेटिव है जिससे हम ज़्यादा नंबर्स भी फाइंड कर लें और हमें इतना लेंदी मेथड फॉलो करना भी ना पड़े। ठीक है, तो हम देखते हैं क्या किया जा सकता है इसके लिए। अभी हमने देखा कि एवरेज फाइंड करके हम कैसे Rational Number निकाल सकते हैं, और ये भी हमने देखा कि ये मेथड काफ़ी लेंथी हो जा रहा है सिर्फ जब हम फाइव ही Rational Number निकाल रहे हैं। सोचिए अगर हमें और भी ज़्यादा निकालने हो तो मेथड और भी कितना लेंथी हो जाएगा। तो एक कंपैरिजन के लिए कि ये सेकंड मेथड कितना ज़्यादा इफेक्टिव है मेथड फर्स्ट के कंपैरिजन में, अपन एक क्वेश्चन लेते हैं जिसमें हमें फिर से फाइव नंबर से ऐसे निकालने होंगे जो Rational Number होंगे किन्हीं दो रैशनल नंबर्स के बीच में। ठीक है, एक कोई क्वेश्चन ले लेते हैं। मान लीजिए एक क्वेश्चन है, मान लीजिए आपका क्वेश्चन है कि three by five and four by five के बीच में फाइव रैशनल नंबर्स आप फाइंड कीजिए। ठीक है, अब हम सेकेंड मेथड में क्या करने जा रहे हैं। सेकेंड मेथड में हमारा मेन मोटिव जो रहेगा, पहले तो हम जानेंगे n इक्वल टू क्या है। N इक्वल टू वो नंबर है जितने नंबर्स हमें फाइंड करने हैं। जैसे यहाँ पे हमें फाइव नंबर्स फाइंड करने हैं इन दोनों के बीच में, तो n इक्वल्स टू हम मान लेते हैं फाइव है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इन दोनों ही नंबर्स में n प्लस वन जितने नंबर्स हमें फाइंड करने हैं उनसे प्लस वन का मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों नंबर्स में। कहने का क्या मतलब? कहने का मतलब ये कि थ्री बाई फाइव में हम मल्टीप्लाई करेंगे फाइव प्लस वन मतलब सिक्स बाई सिक्स। आप अगर देखिए तो ये वन ही है, six by six equal to one, मतलब हम वन का वन का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जो कि हम कर सकते हैं जिससे कोई उसमें वैल्यू पे फर्क पड़ेगा नहीं। और हमने क्या कहा कि फोर बाई फाइव में भी सेम प्रोसेस हम करेंगे सिक्स बाय सिक्स का। ठीक है, अब देखते हैं इसकी वैल्यू क्या आती है, एटीन थर्टी। इसकी वैल्यू क्या आई, ट्वेंटी फोर बाय थर्टी। और हमें कितने Rational Number फाइंड करने हैं, five, one two three four five. अब आप देखेंगे ये क्वेश्चन कितना इजी हो गया है, सारा प्रोसेस खत्म हो गया। अब हम सीधे आंसर हमें मिलेगा। आंसर क्या होगा, एटीन बाय थर्टी है हमारे पास, ninety by thirty, Twenty by thirty, twenty one by thirty, twenty two by thirty, twenty three by thirty. कितने नंबर्स मिल गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच नंबर्स हमें मिल गए जो कि Rational Number हैं और जो कि थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव के बीच में। ये है क्या? अगर अपन इसको वापस इस फॉर्म में ले जाना चाहें तो ले जा सकते हैं। सिक्स थ्री ज़ा eighteen five, three by five ये क्वेश्चन है और इसे करते हैं सिक्स से डिवाइड करेंगे तो फोर बाई फाइव, ये क्वेश्चन का ही पार्ट है। ठीक है, तो हमने देखा कि कितनी ईजिली हमने इन दो नंबर्स के बीच में फाइव Rational Number फाइंड कर लिए हैं और कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुई। पिछले बार हमने जब फाइव Rational Number निकाले थे एवरेज मेथड के थ्रू तो हमने देखा कितना लेंथी मेथड हो गया था। तो जब भी आपको एग्जाम में या कहीं पे भी क्वेश्चन ऐसा मिले जहाँ पे आपको बीच में Rational Number फाइंड करने हैं, अगर टू थ्री ऐसे Rational Number फाइंड करने हैं तो आप एवरेज मेथड बिल्कुल आराम से यूज़ करिए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि बहुत इजी भी है और कोई ज़्यादा उस पर मेहनत है नहीं। और सेकंड वाला पार्ट, जब आपको फाइव या मोर देन फाइव आपको निकालने हो Rational Number, तो अपन इस मेथड का यूज़ करेंगे। फिर से एक बार हम देख लेते हैं हमने इसमें क्या किया है। हमने किया क्या, हमारे पास क्वेश्चन था और हमें ये पता था कि कितने Rational Number हमें इन दोनों के बीच में फाइंड करने हैं। तो हमने क्या किया कि फाइव प्लस वन का इन दोनों में ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, नॉमिनेटर एंड डिनोमिनेटर में। ठीक है, तो इसके बाद क्या हुआ, हमें एक ऐसे फॉर्म में नंबर मिल गया eighteen by thirty and twenty four by thirty. और अपन जानते हैं कि अगर बेस बराबर हो किसी भी Rational Number के, तो उसके नॉमिनेटर में जो नंबर जितना बड़ा वो नंबर उससे उतना वैल्यू में बड़ा होता है। जैसे 19 बाय थर्टी जो है 18 बाय थर्टी से ज़्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पे हम देख रहे हैं 13 का बेस डिनोमिनेटर सेम है और 19 जो है 18 से बड़ा है। ठीक है, इसी तरह हम सारे में देख सकते हैं 19, 20, 21, 22, 23 और सबकी बेस सेम है। तो हमारे दिमाग में अब एक डाउट आना चाहिए कि भैया यहाँ तो मान लीजिए डिनोमिनेटर सेम था तो हमने ये मेथड यूज़ कर लिया। मान लीजिए यही क्वेश्चन ऐसा कुछ होता कि हमें कहता three by five and four by six के बीच में फाइव Rational Number फाइंड करके बताइए। ठीक है, मान लीजिए ऐसा कुछ आपका क्वेश्चन होता, तो हम जानते हैं कि ये जो सेकंड मेथड था इसकी एक लिमिटेशन हमारे सामने आई। लिमिटेशन क्या सामने आई कि ये तभी यूज कर पाएँगे हम जब डिनोमिनेटर सेम हो, किनका? जिन दो नंबर्स के बीच में हमें Rational Number फाइंड करने हैं। तो अगर ऐसी सिचुएशन हमारे पास आ जाती है जब डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो क्वेश्चन टफ नहीं होता है, बस आपको एक प्रोसेस में एक और प्रोसेस ऐड करनी पड़ेगी ये पूरे सॉल्यूशन के प्रोसीजर में। वो क्या करना पड़ेगा, हम कोशिश करेंगे कि इनका जो डिनोमिनेटर है वो सेम हो जाए। सेम कैसे हो जाए? जैसे हमने जाना कि सिक्स बाई सिक्स का यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया, ये सिक्स बाई सिक्स क्या है? सिक्स बाई सिक्स अगर सेम नंबर से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करते हैं वो तो वन ही है, और किसी नंबर में अगर हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो कोई फर्क उसकी वैल्यू में पड़ता है नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इनके डिनोमिनेटर अलग-अलग हैं, थ्री बाई फाइव और फोर बाई सिक्स के। तो हम क्या करेंगे, हम इसका जो डिनोमिनेटर है इसमें ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स बाय सिक्स, ठीक, और इसका जो डिनोमिनेटर है उसका इसमें ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक। तो ये होल वैल्यू क्या आ गई, एटीन बाय थर्टी, और ये होल वैल्यू क्या आ गई, ट्वेंटी बाय थर्टी। अब हम यहाँ पे देख पा रहे हैं इन दोनों के ही डिनोमिनेटर या बेस सेम हो गए हैं। तो अब ये क्वेश्चन कैसा हो गया, अब ये क्वेश्चन हो गया अपने इस बेसिक क्वेश्चन जैसा, जिसमें सेम डिनोमिनेटर था, इसमें भी सेम डिनोमिनेटर है। अब जब ये क्वेश्चन सेम है तो हम वही पुराना सेम प्रोसीजर फॉलो करके इसे सॉल्व कर लेंगे। प्रोसीजर क्या था हमारा कि जब डिनोमिनेटर सेम हो तो हमें कितने नंबर्स निकालने हैं उसका प्लस वन हम डिनोमिनेटर और नॉमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन बन गया है ये eighteen by thirty multiply by N plus one, N plus one क्या है सिक्स, तो सिक्स से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर देंगे। और दूसरा नंबर क्या है ट्वेंटी बाई थर्टी, इसे भी हम एन प्लस वन मतलब कि सिक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे। इसे फर्दर सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा हमारे पास, eighteen into six equals to one zero eight, one eight zero, और ये हो जाएगा हमारा वन ट्वेंटी, वन एट ज़ीरो। इनके बीच में हमें कितने नंबर निकालने हैं, five, one two three four five, ठीक है। अब हम जानते हैं कि अगर बेस सेम हो तो हमें बस इसके सक्सेसिव आगे बढ़ते जाना है। तो one zero eight upon one eighty, इसका अगला Rational Number क्या लिख सकते हैं अपन, one zero nine upon one zero eight, इसके आगे one one zero upon one eight zero, one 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 upon one eight zero, One one two upon one eight zero, one one three upon one eight zero, one twenty upon one eight zero. देखिए, आप निकाल इसके बीच पाँच से ज़्यादा सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन में हमें फाइव ही फाइंड करने को कहा है, इसलिए हमने one two three four five find कर लिए हैं। ठीक है? काफ़ी देर से हम सॉल्व कर रहे हैं तो एक बार हम देख लेते हैं हमने किया क्या क्या है। यहाँ पे शॉर्ट में हम समझने की कोशिश करते हैं कि हमने किया क्या है अभी तक इस प्रोसीजर में। पहला प्रोसीजर हमने फाइंड करने के लिए जो यूज़ किया वो था एवरेज मेथड। इसमें हम क्या करते हैं, जिन दो नंबर्स के बीच में हमें Rational Number फाइंड करना होता है उनका एवरेज निकालते हैं। N one plus N two divide by two. ठीक है, अब जैसे इनके बीच में इससे हमें कोई एक नंबर मिल गया तो फिर इन दोनों का एवरेज निकाल लेंगे, फिर इन दोनों का निकाल लेंगे, फिर इनके बीच में जो नंबर मिलेगा उनका एवरेज निकालते जाएँगे और हमें जितने भी नंबर चाहिए हम इससे निकाल सकते हैं। ठीक है, ये हुई एवरेज वाले मेथड की बात। दूसरा मेथड क्या था, in case of same denominator. ये जो सेकंड मेथड मेथड था इसमें एक कंडीशन थी कि डिनोमिनेटर आपका सेम होना चाहिए। ठीक है, तो इसमें हम क्या करते हैं कि जितने भी Rational Number हमें फाइंड करने हैं, मान लीजिए वो n है जो हमें फाइंड करने हैं जितने Rational Number, तो n प्लस वन का नॉमिनेटर एंड डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर देते थे। ठीक है, तो इससे हमें दो Rational Number जिनके बीच में हमें Rational Number और भी फाइंड करने हैं उनके बीच में जितने भी रिक्वायरमेंट है उतने Rational Number हम निकाल पाते थे। फिर इस मेथड को फॉलो करने में हमने एक एक्सेप्शन देखा कि कभी-कभी क्या हो रहा है कि हमारे डिनोमिनेटर सेम नहीं मिल पा रहे हैं। सेम नहीं मिल पाएँगे तो हम मेथड नंबर टू जो है वो यूज नहीं कर पाएँगे। तो इसके लिए हमने क्या ट्रिक निकाला, हमने ट्रिक निकाला कि डिनोमिनेटर जो है हम उन्हें सेम करने की कोशिश करेंगे दो अलग-अलग Rational Number में जो अलग-अलग डिनोमिनेटर हैं, जैसा कि इस क्वेश्चन के केस में था। तो हमने क्या किया, इसके डिनोमिनेटर से यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ डिवाइड कर दिया, और इसके डिनोमिनेटर से यहाँ मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दिया। इससे क्या हुआ कि d1 one into D to की वैल्यू जो यहाँ मिली वही d1 one into D to की वैल्यू यहाँ मिली। इससे जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट था वो सेम हो गया, और जब ये डिनोमिनेटर वाला पार्ट सेम हो गया तो हमारा क्वेश्चन बन गया मेथड टू में अप्लाई होने के लिए। अब जब इसमें मेथड टू अप्लाई कर देंगे तो फिर यही सारी प्रोसीजर, बस एक प्रोसेस इसमें ये बढ़ जाता है कि हमें डिनोमिनेटर सेम करना है इनका मल्टीप्लाई करके आपस में। ठीक है, उम्मीद करते हैं इतनी बात इसमें क्लियर होगी। तो आप अब क्या निकालना सीख गए हैं? अब आप निकालना सीख गए हैं Rational Number किन्हीं भी दो Rational Number के बीच में। ठीक है, अब आप क्वेश्चन देखिएगा बुक्स में, किसी भी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपको बस यही प्रोसीजर फॉलो करना है। अगर कम Rational Number फाइंड करने हो तो आप ये मेथड यूज कर सकते हैं एवरेज वाला, और अगर ज़्यादा Rational Number फाइंड करने हो यूज आप तब भी इसे कर सकते हैं। लेकिन फर्स्ट एग्जांपल में हमने देखा कि ये मेथड बहुत ही लेंथी हो जा रहा है और इसमें हमें कुछ नहीं करना है, बस इनके डिनोमिनेटर को सेम करना है। अगर सेम नहीं है तो, अगर सेम है तो एक प्रोसेस और हमारा कमी हो गया है, तो ज़्यादा मेहनत करने की चीज़ है नहीं इसमें। तो बस उसके बीच में जो भी नंबर्स हैं वो इंसर्ट कर देंगे और हमें जितने भी रिक्वायरमेंट है वो रैशनल नंबर हम, Rational Number हम फाइंड कर लेंगे। ठीक है, ओके।